Hello everyone, welcome back to Brilliant Study Zones. आज हम लोग देखेंगे NCERT का फर्स्ट जो चैप्टर है उसका सॉल्यूशन। तो हम लोग इसके पहले सॉल्यूशन स्टार्ट करने से पहले बता देना चाहते हैं कि फर्स्ट चैप्टर का दो पार्ट में मैंने वीडियो बना दिए हैं। अगर उस वीडियो का आपने नहीं देखा है तो जाके उसको देखिए, उसमें हर एक टॉपिक को डिटेल में समझा दिया गया है। उस टॉपिक को पहले समझिए, देखिए, उसके बाद इस सॉल्यूशन को देखिएगा। इसमें इस वीडियो में सिर्फ सॉल्यूशन रहेगा। NCERT में अठारह क्वेश्चन है, एक से अठारह तक का सब क्वेश्चन को यहाँ पे समझा के आपको रिटर्न में दिखा दिया जाएगा। आप लोग वहाँ से लिख भी सकते हैं, आप लोग को पीडीएफ भी प्रोवाइड कर देंगे। आप मेरे व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट करिएगा। तो मिलते हैं, आइए स्टार्ट करते हैं सॉल्यूशन में।
जैसे मैंने आप लोगों को बताया था, biology का जो फर्स्ट चैप्टर है जीवों में जनन, इसका फुल सॉल्यूशन NCERT का अठारह जो क्वेश्चन है, NCERT का जो अठारह क्वेश्चन है, इसका फुल सॉल्यूशन इस वीडियो में कंप्लीट करा देंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। तो देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। हम लोग जानते हैं कि फर्स्ट क्वेश्चन है ये, जीवों के लिए जनन क्यों अनिवार्य है। हम लोग जानते हैं जीवों के लिए जनन इसलिए अनिवार्य है क्योंकि हम लोग का जो जीवन होता है, जो जन्म लेते हैं, जन्म लेने के बाद हम लोग जानते हैं कि कोई भी जन्म लेता है वो अमर नहीं हो सकता है, इसलिए ये पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहे, हम लोगों का जो प्रजाति है कभी ख़त्म ना हो, कभी नष्ट ना हो, इसीलिए जनन अनिवार्य होता है। यहाँ पे हम लोग पढ़ के देखते हैं, जीवों के जीवों के लिए जनन इसलिए अनिवार्य है क्योंकि कोई भी जीव अमर नहीं होता है, उसकी एक निश्चित जीवन अवधि होती है, लेकिन प्रजाति की निरंतरता बनाए रखने के लिए प्र, प्रजनन प्रजाति के निरंतरता सुनिश्चित रहता है। प्रजनन के से उत्पन्न हुए जीवों को बदलते पर्यावरण में सफलतापूर्वक करने के लिए सक्षम बदलने की आवश्यकता होती है। हम लोग यहाँ पे समझ गए जीवों के लिए जन्म इसलिए अनिवार्य होती है क्योंकि हम लोग का जो प्रजाति होती है कभी ख़त्म ना हो, इसलिए जीवों के लिए जनन अनिवार्य होते हैं। हर एक जीव अपना जनन की प्रक्रिया करते रहता है। अगला क्वेश्चन है सेकंड नंबर, विधि कौन सी होती है? जीवों के लिए अच्छी विधि कौन सी होती है और क्यों? हम लोग जानते हैं हर एक जीव दो प्रकार के विधि से अपना प्रजनन की क्रियाएं करती हैं, दो प्रकार के, लैंगिक और अलैंगिक। लैंगिक और अलैंगिक। लैंगिक में हम लोग देखते हैं यहाँ पे जीवों में जन्म के लिए अलैंगिक जनन को अच्छा माना जाता है। अलैंगिक जो जन्म होता है, जैसे हम लोग हो गए, बकरी हो गए, गाय भैंस बकरी, ये सब हो गए, अलैंगिक जन्म कहा जाता है। इसी को हम अच्छा माना जाता है क्योंकि इस जन्म के लिए विपरीत लिंग वाले दो जन्म भाग लेते हैं। इनमें नर तथा मादा का युग्मकों का निर्माण अनिश्चित होता है। इसके फलस्वरूप बने युग्मक से नए जीव का विकास होता है। इसे युग्मक निर्माण के समय गुणसूत्रों के जीन संरचना आ जाने के कारण जीन संरचना आ जाने के कारण संतति पूर्ण रूप से अपने जन्म के समान नहीं होती है। जो हम लोग का जन्म अलैंगिक में यही होता है कि जो भी जन्म लेता है, बच्चा जन्म लेता है, वो जनक के समान एकदम समान नहीं होता है। इसके जो संतान उत्पन्न होते हैं वह जीव विकास का आधार होता है, पर्यावरण में भी बदलता, पर्यावरण में बदलते रहता है वह। के बावजूद ये अपना समय भी जीवन यापन करता है। इसी कारण इसे जन्म की अच्छी विधि माना जाता है। ये जो अलैंगिक होता है, ये पर्यावरण को चेंज होने से कोई इस पर फर्क नहीं पड़ता है, ये अपना परिवर्तन करते रहता है, इसीलिए इसे अलैंगिक को अच्छी विधि माना जाता है। अब देखते हैं थर्ड वाला क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है? थर्ड क्वेश्चन है, अलैंगिक जन्म द्वारा उत्पन्न हुई संतान को क्लोन क्यों कहा जाता है? अलैंगिक जनन द्वारा उत्पन्न हुई संतान को क्लोन इसलिए कहा जाता है क्योंकि हूबहू अपने जनक के समान जो बच्चे होते हैं, उनके जनन होते हैं, एकदम हूबहू सेम टू सेम होते हैं, एकदम एक समान होते हैं, इसीलिए इसे हम क्लोन कहा जाता है। देखो आंसर में क्या लिखा हुआ है, अलैंगिक जनन के केवल सम समसूत्री विभाजन शामिल होता है और इसके द्वारा जो संतान एक दूसरे के समरूप से अपने जनक के समान होता है, इसीलिए अलैंगिक जनन संतति को क्लोन कहा जाता है। हूबहू अपने जनक के समान जो जनन होते हैं ये सेम टू सेम एक जैसे ही होते हैं, इसीलिए इन्हें क्लोन कहा जाता है। अब फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है? तो चौथा क्वेश्चन है, चौथा क्वेश्चन है, लैंगिक जनन के परिणाम स्वरूप, लैंगिक जनन के परिणाम स्वरूप बनी संतति को जीवन रहने के अच्छे अवसर होते हैं क्योंकि यह एक कथन हर समय सही होता है। कथन हर समय सही होता है। इसमें डबल क्वेश्चन है, एक ही क्वेश्चन में फर्स्ट क्वेश्चन कर रहा है, लैंगिक जनन के परिणाम स्वरूप बनी संतति को जीवन रहने की अच्छी अवसर होती है। लैंगिक जन्म होते हैं, जनक होते हैं, जैसे कि हम लोग हो गए, गाय भैंस बकरी ये सब, कुत्ता बिलार ये सब हो गया लैंगिक जनन। इसका एक अच्छी अवसर होता है जीवन जीने के लिए, क्यों होता है, इसका आंसर देना है। अगला क्या है, क्या यह कथन हर समय सही है, ये कथन हर समय सही है कि नहीं है, अगला क्वेश्चन इसी में ऐड कर दिया है। तो इसके हम लोग आंसर देखते हैं क्या है।
लैंगिक जनन में विपरीत लिंग वाले एक विपरीत लिंग वाले तथा भिन्न होते हैं। हम लोग जाते हैं दो टाइप के लिंग होते हैं लैंगिक जनन में, मेल एंड फीमेल। अब आगे लैंगिक जनन वाले उत्पन्न संतति अपने जनक के समरूप नहीं होते हैं। इससे एक और फायदा हुआ, जो जनक से उत्पन्न होते हैं बच्चे वो अपने जनक मतलब माँ बाप जैसा संतान सेम टू सेम नहीं होते हैं, थोड़ा सा चेंज होता है। सेम टू सेम रहता था ये क्लोन कह दिया जाता है, लेकिन इसमें सेम टू सेम नहीं होता है। ये एक इसका फायदा हो गया। और अगला देखते हैं, इसमें विपरीत इसमें विभिन्नताएं पाई जाती है। यह विभिन्नता युग्मक निर्माण के समय होने वाला अर्धसूत्री विभाजन में जीव विनिमय गुणसूत्रों का पृथक्करण के कारण उत्पन्न होता है। ये विभिन्नता जीव को बदल बदले पर्यावरण में सफल उत्तरजीवित की संभावना प्रदान करता है। लैंगिक जनन प्रायः अच्छे अवसर ही प्रदान करते हैं। हम यहाँ पे देख लिए लैंगिक जनक जो होते हैं ये अच्छा अवसर ही प्रदान करते हैं, क्योंकि ये अपने जैसा सेम टू सेम ये जन जनक जो होते हैं संतान को सेम टू सेम उत्पन्न नहीं करते, ये इसका एक अच्छा फायदा हुआ। इसके बाद हम लोग आगे देख लेते हैं, इसी में हानिकारक लक्षण धीरे धीरे विलुप्त होता जाता है, लेकिन पर्यावरण को भी इसमें महत्वपूर्ण भूमिका होती है, जो कि इसमें पर्यावरण में भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इसमें हम लोग क्वेश्चन चार में देखें, ये क्यों कथन सही है। यहाँ पे हर समय ये कथन सही है क्योंकि ये पर्यावरण में भी बहुत सारे अनुकूल परिस्थितियाँ बदलते रहती है, इसीलिए ये अलैंगिक जनन जो द्वारा जो संतान उत्पन्न होता है ये अच्छा अवसर प्रदान करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे हम लोग देखते हैं पाँच नंबर, लैंगिक जनन द्वारा बनी संतति लैंगिक जनक द्वारा बनी संतति से किस प्रकार भिन्न है। अब यहाँ पे डिफरेंट बताना है, लैंगिक जनन और अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन द्वारा जो संतान उत्पन्न होते हैं किस प्रकार ये डिफरेंट है, किस प्रकार भिन्न है, इसके बारे में बताना है। तो ये किस प्रकार भिन्न है, आइए आंसर में पता चलता है। लैंगिक जनन द्वारा बनी संतति एक दूसरे के ओर अपने जनक के समरूप होते हैं और लैंगिक जनक वाले जो होते हैं उसका जो जनन द्वारा संतान उत्पन्न होता है वो एक दूसरे के समरूप होते हैं, मतलब समान होते हैं, लेकिन लैंगिक जनन वाले नहीं होते हैं।
इसके विपरीत लैंगिक जनक द्वारा उत्पन्न संतति एक दूसरे से और अपने जनकों के समरूप नहीं होते हैं। और लैंगिक वाले नहीं होते हैं, लैंगिक वाले होते हैं। इसका अगला टॉपिक देखते हैं। लैंगिक जनन द्वारा बनी संतति आधारित आकारिक तथा अनुवांशिक रूप से एक दूसरे के समरूप या क्लोन होता है, एक दूसरे के समान रहता है, उसी को हम क्लोन कहते हैं। ये किसमें आता है? अलैंगिक में आता है। इसकी विपरीत अलैंगिक द्वारा उत्पन्न संतति आकारिकीय तथा अनुवांशिक रूप से एक दूसरे के समरूप नहीं होती है। अब यहाँ पे अगला देख लिए, लैंगिक वाले एक दूसरे के समरूप नहीं होती, इसी कारण ये दोनों एक दूसरे के भिन्न होते हैं। एकदम डायरेक्ट, एकदम सिंपल है। ये जो संतान उत्पन्न करते हैं अलैंगिक वाले, ये अपने जैसे संतान उत्पन्न करते हैं, जैसे कि हम क्लोन कहते हैं। अलैंगिक वाले होते हैं मेल फीमेल के द्वारा जो संतान उत्पन्न होता है हूबहू एक दूसरे के समान नहीं होते हैं, क्योंकि इसमें मेल का भी और फीमेल का है, माँ और पिता दोनों का गुण रहता है, इसलिए एक दूसरे से दोनों से मैच करते हैं, लेकिन एक से किसी से अच्छे से मैच नहीं करते हैं। अब यहाँ पे हम अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, छः नंबर, अलैंगिक तथा लैंगिक जनन के मध्य विभेद स्थापित कीजिए। अलैंगिक और लैंगिक द्वारा मध्य विभेद स्थापित करना है और कायिक जनक को प्रारूपित अलैंगिक जनक क्यों माना जाता है, कायिक जनक को अलैंगिक जनन क्यों माना जाता है। एक क्वेश्चन में दो क्वेश्चन है, दोनों का डिफरेंट बताना है। और अगला कायिक जनक को अलैंगिक क्यों माना जाता है, ये दोनों बताना है। तो इसको पहले सबसे पहले ये दोनों का डिफरेंट देख लेते हैं, अलैंगिक जनक और लैंगिक जनक। अलैंगिक जनक का फर्स्ट पॉइंट, इसमें एक जीव संतति उत्पन्न करने की क्षमता रहती है। अलैंगिक जो होते हैं वो एक बार में एक ही जीव उत्पन्न करने की क्षमता रखती है, लेकिन लैंगिक वाले हो गए, इसमें प्राय दो विपरीत लिंग वाले जनक भाग लेते हैं। इसमें विपरीत लिंग वाले जनक भाग लेते हैं, पार्ट बाय पार्ट ये संतान को उत्पत्ति करते रहते हैं। दूसरा है जनक इस कलिका शरीर खंड बीजाणु कोनिडिया जेमियो आदि होते हैं। मतलब अलैंगिक में इतने सारे एग्जाम्पल आते हैं, लेकिन इसमें जनक इकाई युग्मक होते हैं। इसका जो इकाई एक ही होता है जो युग्मक के द्वारा संतान को उत्पन्न करते हैं। इसमें तो बहुत सारे बीजाणु और खंड कोनिडिया से ये संतान को उत्पत्ति करते हैं। तीसरा पॉइंट है, इसमें युग्मक जनक को प्रक्रिया नहीं होती है। इसमें युग्मक जनन द्वारा युग्मक शुक्राणु अंडाणु का प्रक्रिया होता है। इसमें ये सब प्रक्रिया नहीं होता है अलैंगिक में, लेकिन लैंगिक में ये दोनों प्रक्रियाएं होती है। शुक्राणु अंडाणु मिलता है तब आगे जाके जायड बन के गैमेट्स बन के आगे का संतान का उत्पत्ति करता है।
और इसका चौथा हम लोग देख लेते हैं, चार नंबर, जनक इकाई का संयुक्त या संलयन नहीं होता है। ये जनक इकाई का संयुक्त या संलयन नहीं होता है, लेकिन इसमें अलैंगिक में जनक इकाई का संयुक्त होता है। ये दोनों डिफरेंट यहाँ पे हो गया चार नंबर में। अब इसमें और भी बहुत सारा डिफरेंट है, इसको हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे पाँच नंबर इसका डिफरेंट है, जनक असूत्री या समसूत्री विभाजन द्वारा होती है। अलैंगिक में जनक अर्धसूत्री या समसूत्री विभाजन द्वारा होती है, लेकिन लैंगिक में जनक अर्धसूत्री तथा समसूत्री विभाजन द्वारा होते हैं। इसमें असूत्री या इसमें अर्धसूत्री होता है, दोनों में ये दोनों डिफरेंट हो गया। छठा पॉइंट हो गया, संतति अकारिकीय तथा अनुवांशिक रूप से एक दूसरे के समरूप होते हैं। जैसे क्लोन होता है, एक दूसरे के समरूप होते हैं, उसी को क्लोन कहते हैं। इसी में अलैंगिक में संतति अकायिक तथा अनुवांशिक रूप से एक दूसरे के समरूप होते हैं, एक दूसरे का मतलब समान होते हैं। लेकिन छह नंबर में यहाँ पे देख लेते हैं, अलैंगिक में संतति अकारिकीय तथा अनुवांशिक रूप से एक दूसरे के एक दूसरे से तथा उनमें से भिन्न होते हैं, मतलब एक दूसरे के समान नहीं होते हैं अलैंगिक में। ये दोनों एक और डिफरेंट हो गया। अगला डिफरेंट और हम लोग देख लेते हैं सात नंबर, अनुवांशिक विभिन्नताओं के अभाव में अलैंगिक तथा जैव विकास में समरूप नहीं होता है। ये सही बात है, जैव विकास में ये एक दूसरे के समरूप नहीं होता है, लेकिन अनुवांशिक विभिन्नता इसमें देखते हैं, अनुवांशिक विभिन्नताओं के कारण अलैंगिक जनन जैव विकास में सहायता करता है, मतलब जनन करने के लिए एक दूसरे का ये सहायता करता है लैंगिक में। लेकिन हम लोग जानते हैं दो, दोनों का डिफरेंट देख लिए इसमें यहाँ तक के इसमें हम लोग जानते हैं कि डबल क्वेश्चन था ये और ये डबल क्वेश्चन था, लेकिन यहाँ पर देखते हैं कायिक जनन को प्रारूपता और लैंगिक जनन क्यों माना जाता है। अब इसका आंसर देखते हैं, एक ही क्वेश्चन में डबल क्वेश्चन था, तो ये कायिक जनक को देख लेते हैं। कायिक जनक में पौधों का कोई भाग पौधों से पृथक होकर संतति का निर्माण करता है। कायिक जनक जो होते हैं, पौधों का कोई भी एक भाग होता है, वो भाग अलग होकर एक दूसरे का पौधों का निर्माण कर देता है, उसी को कायिक जनक कहते हैं। अब देखते हैं, इस संरचना को कायिक प्रवर्तक कहते हैं। इस संरचना को क्या कहते हैं? कायिक प्रवर्तक कहते हैं। ये भी ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आ सकता है, किस संरचना को कायिक प्रवर्तक कहते हैं। तो इसमें बहुत सारा ऑप्शन दे देगा, अब देखते हैं इस संरचना के निर्माण के लिए दो जनक भाग नहीं लेते हैं। इसमें जो होता है संरचना जो प्रजनन के करने रहता है तो इसमें दो जनक भाग नहीं लेते हैं। जैसे कि हम लोग में होता है मेल फीमेल भाग लेते हैं तब संतति का उत्पन्न होता है, लेकिन इसमें कायिक जनक में दो जनक भाग नहीं लेते हैं। साथ ही कायिक जनक से बनी संतति अनुवांशिक गुणों में अपने जनकों के समान या क्लोन होता है। इसका जनक को अलैंगिक जनक कहा जाता है। ये जो होता है एक दूसरे के समान होता है, जिसे हम क्लोन कहते हैं। क्वेश्चन थ्री में फोर में भी यही बताए थे, एक दूसरे के समान होता है उसे अलैंगिक कहते हैं और उसे क्लोन भी कहते हैं, अलैंगिक में आता है। तो ये सिक्स क्वेश्चन हमारा समाप्त हो गया। अब देखते हैं सेवन क्वेश्चन। सेवन क्वेश्चन कह रहा है कायिक प्रवर्धक से क्या समझते हैं? कायिक प्रवर्धक से क्या समझते हैं? कोई दो उपयुक्त उदाहरण दीजिए। कायिक प्रवर्धक का दो उदाहरण देना है। इसका दो उदाहरण हम लोग देख लेते हैं। उत्तर में कायिक प्रवर्धक यह अलैंगिक जनक का एक प्रकार है जिनमें संतति का निर्माण पौधों के कायिक भागों या वृद्धि भागों से होता है। कायिक प्रवर्धक में ये संतति का उत्पन्न जो होता है ये कायिक भागों या वृद्धि भागों से होता है, अतः यह कायिक जनक कहलाता है। इसी को हम क्या कहते हैं? कायिक जनक कहते हैं। और अगला देखते हैं, प्राकृतिक कायिक जनक पौधों के जड़, सतभव तथा पत्तियों से होता है। पत्ती से भी जनक का निर्माण होता है, जड़ से भी हो जाता है। और आलू के स्वयं केंद्र के संबंधित छोटे छोटे कदों में कलिकाएं पाई जाती है। जैसे आलू हो गया, आलू में छोटा छोटा आँख के तरह कलिकाएं पाई जाती है। अगर उसको काट के कहीं लगा दिया जाए तो वहाँ से एक अलग से पौधों का निर्माण हो जाता है। इसी को हम कहते हैं कायिक जनक। इसी में आ जाता है आलू को बोने पर वैसे हो जाता है। अब देखते हैं उपस्थिति कायिक। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल लेते हैं, विकसित हो विकसित होकर नर पौधा बनाती है। विकसित होता है तो ये क्या बनाती है? नर पौधा बनाती है। जैसे इसमें एग्जाम्पल एक और आ जाता है, अदरक भी भूमिगत तथा प्रसंबंधियों पर निश्चित उपस्थितियों कलिकाएं विकसित होकर नया पौधा बना लेती है। या आलू हो गया या फिर अदरक हो गया, इसका आंख से एक दूसरे से एक अलग कलिकाएं बना लेते हैं। यहाँ पे हम फिगर बनाकर भी समझा दिए थे। यहाँ पे ये हो गया इसकी कलिकाएं, इससे भी नए जीव का निर्माण कर लेते हैं, नए पौधों का निर्माण कर लेते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, आठ नंबर।
आठ नंबर में नॉर्मल सा बोल दिया है, व्याख्या कीजिए। क्या व्याख्या कीजिए? तो व्याख्या करना है क में किशोर चरण। किशोर चरण क्या होता है? हम लोग जानते हैं किशोरा अवस्था क्या होता है। सभी जीवधारियों लैंगिक रूप से परिवर्तन होने से पूर्ण एक निश्चित वृद्धि अवस्था से होकर गुजरता है, वृद्धि अवस्था से होकर गुजरता है। इसके बाद ही वह लैंगिक जनन कर सकता है, जैसे कि शरीर में बाल आना, बड़े हो जाना, फीमेल में मदर चक चलने लगना और मेल में चेस्ट चौड़ा होने लगना वगैरह, इस तरह के स्पर्म बढ़ने लगा, ये हो जाएगा हमारा किशोरा अवस्था है। इसी अवस्था को प्राणियों में किशोरा चरण अवस्था तथा पौधों में कायिक अवस्था काय, कायिक अवस्था कहते हैं। इसी अवधि सभी जीवों में अलग-अलग होता है। इसकी अवधि सभी जीवों में अलग-अलग होता है। जैसे कि मनुष्य हो गए, इसमें बारह तेरह साल में ये किशोरा अवस्था स्टार्ट हो जाता है। तो इस किशोरा अवस्था को डिफाइन कर दिए। अब अगला देखते हैं प्रजनन चरण। तो अगला टॉपिक है प्रजनन चरण। इनमें किशोरावस्था तथा कायिक प्रावस्था के समाप्त होने के बाद जनक तथा प्रजनन प्रावस्था प्रारंभ होता है। ये अवस्था सभी जीवों में अलग-अलग होता है। ये जो अवस्था होता है हम लोग जानते हैं कि सभी जीवों में अलग-अलग होता है। किशोर चरण व जीरो जीवाश्म के बीच की अवस्था की प्रजनन अवस्था होता है। संतति के मदरचक्र या शत्रुचक्र के प्रारंभ में मेनोपाज तथा प्रजनन चरण कहलाता है, जिसे हम कहते हैं प्रजनन चरण। I hope कि ये दोनों टॉपिक आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन एक और यहाँ पे विकल्प दिया हुआ है, लास्ट वाला ग देख लेते हैं। जीवर्ता चरण तथा जीवाश्म क्या होता है, तो इसमें देखते हैं। इसमें जीवन चक्र के अंतिम अवस्था अथवा तीसरी अवस्था होती है। जीवन चक्र के अंतिम अवस्था अथवा तीसरी अवस्था होती है। प्रजनन आयु की समाप्ति को जीवाश्म कहलाता है। जीवाश्म के प्रारंभिक अवस्था माना जा सकता है। इस चरण के प्रजनन चरण क्षमता के साथ साथ उप-, उपापचय क्रिया मंद होने लगता है। इसको उनको का लक्ष्य होने, होने लगता है।
शरीर के अंग धीरे धीरे कार्य करना बंद कर देता है और जीव की मृत्यु हो जाती है। इसी को हम कहते हैं जीवाश्म चक्र का निर्माण। हम लोग जानते हैं कि हर एक जीव जंतु का एक निश्चित सीमा होता है, जन्म लेता है, उसका मृत्यु तक जाता है। तो ये धीरे धीरे शरीर बड़ा होता है, उसके बाद ये शरीर ढलने लगता है, ये अपना कार्य करना धीरे धीरे बंद करने लगता है, उसके बाद ये जीव का मृत्यु हो जाता है। यही सब अवस्था को हम जीवाश्म चरण या जीवाश्म कहा जाता है। अब नाइन्थ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है नौ, अपनी जटिलता को बावजूद बड़ी जीवों के अलैंगिक प्रजनन को अपनाता है क्यों? देखिए यहाँ पे कह रहा है अपने जटिलता के बावजूद, अपने जटिलता के बावजूद बड़े जीव ने अलैंगिक प्रजनन को अपनाता है। जो भी बड़ा बड़ा जीव होता है उसे लैंगिक जनन को अपनाता है, अलैंगिक को नहीं, लैंगिक जनन को अपनाता है। ये क्यों होता है, ये क्यों होता है, तो इसके बारे में हम लोग देखते हैं। देखो, लैंगिक जनन और अलैंगिक जनन की तुलना में जटिल होता है। लैंगिक जनन होता है जो अलैंगिक जनन के तुलना में क्या होता है, जटिल होता है। ये क्या होता है, जटिल होता है। इनकी धीमी प्रक्रिया होती है, इसकी प्रक्रिया धीरे धीरे होती है लैंगिक जनन की। इसमें अधिक ऊर्जा खपत होती है, फिर भी इसे जटिल पादप और जंतुओं में इसे अपनाया है। इसमें जो संतति पैदा होता है वह अपने जनक के समरूप नहीं होता है। हमेशा यही सब दोहराया तेहराया जा रहा है कि जो जटिल सपूरता क्यों होता है। इसमें विभिन्नता पाई जाती है। इसमें क्या होता है, ये विभिन्नता पाई जाती है जिसे जीवधारी स्वयं को वातावरण को अनुकूलित की करती है। इसी कारण जीवों में जीव की जीवन शक्ति की वृद्धि होती है। लैंगिक जनन के जीवधारु हर स्थिति में जीवन हर जीवित रहने में सहायता है। यही कारण है कि बड़े जीवधारियों शारीरिक जटिलता के साथ साथ अलैंगिक जनन की अपनाया अपनाता है। इसीलिए यही कारण है कि जितने भी बड़े बड़े जीव जंतु होते हैं वो क्या जनन ही अपनाया अपनाया जाता है, क्योंकि हर समय ये अपने मौसम के हिसाब से अपने आप में परिवर्तन करके अपने जीवन यापन कर सकते हैं। इसकी जो वृद्धि होती है बहुत धीरे धीरे होती है, लेकिन अलैंगिक की होती है बहुत तेज़ी से होती है। आई होप कि नाइन्थ नंबर आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। इसके बाद देखते हैं दस नंबर क्वेश्चन क्या है।
दस नंबर क्वेश्चन कह रहा है, व्याख्या करना है, उसके बारे में बताना है कि अर्धसूत्री विभाजन तथा युग्मक जनक, अर्धसूत्री विभाजन द्वारा अंडा का निर्माण होता है वो और युग्मक जनन सदैव अंतर स्पष्ट करना है, ये दोनों में क्या करना है, अंतर हम लोग को बताना है। तो इसका हम लोग देखते हैं उत्तर। अलैंगिक जनन करने वाले जीवधारियों में प्रजनन के समय अर्धसूत्री विभाजन तथा युग्मक प्रक्रिया होती है। इसमें जो जनन करने की प्रक्रियाएं होती है ये क्या होता है, युग्मक जनन और अर्धसूत्री विभाजन द्वारा होती है। और इसमें सामान्यतः लैंगिक जनन करने वाले जीव द्विगुणीय होती है। जो लैंगिक करने वाला जीव क्या होते हैं, द्विगुणीय होती है। इसी युग्मक का निर्माण अर्धसूत्री विभाजन द्वारा होता है। इसी का, का निर्माण अर्धसूत्री विभाजन द्वारा होता है। युग्मक में गुणसूत्रों की संख्या आधी रह जाती है। युग्मक जो होती है उसमें गुणसूत्रों की संख्या आधी रह जाती है, अर्थात युग्मक गुणसूत्र होती है, गुणीय होती है। युग्मक क्या होता है, ये एक गुणीय होता है, बहुत सारे उसमें गुण होते हैं कि दो आँख, एक नाक, एक मुंह, दो हाथ, दो पैर, इस तरह के इसमें बहुत सारे अधिक गुण होते हैं। युग्मक जनक तथा अर्धसूत्री विभाजन क्रियाएं अंतर संबंधित होता है। निषेचन के फलस्वरूप नर तथा मादा गुणसूत्रीय गुणसूत्रीय युग्मक से ही भ्रूणीय परिवर्तन द्वारा नर जीव का विकास होता है। अर्धसूत्री विभाजन किसी भी प्रजाति के गुणसूत्रों की संख्या अलैंगिक जनन के दौरान स्थित बनाए रखने में मदद करता है। जाइगोट अर्धसूत्री विभाजन से ही होता है। जाइगोट जो बनता है ये क्या होता है, अर्धसूत्री विभाजन द्वारा ही होता है। I hope कि दस नंबर क्वेश्चन दोनों का डिफरेंट आप लोग समझ में आ गया होगा। अर्धसूत्री विभाजन और युग्मक जनक, ये दोनों का डिफरेंस समझ में आ गया होगा। आगे देखते हैं हम इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है, प्रत्येक पुष्प प्रत्येक पुष्पीय पादप के भाग को पहचानिए तथा लिखिए कि वह एन है या द्विगुणीय टू एन है। मतलब उसमें एक एन है या फिर टू एन है। टू एन का मतलब हुआ बाईस जोड़ा, उसके बाद एन और एम होता है जो होता है। अंडाशय, अंडाशय क्या होता है, द्विगुणीय होता है जिसमें कि टू एन होता है। पर्णकोश द्विगुणीय होता है तो टू एन होता है। अंडा का भिंड, ये सब याद करने वाला। अंडा का डिम्ब जो होता है गुण गुणीय होता है, सिर्फ एन होता है। परागणक होता है गुणीय एन होता है। नर युग्मक होता है गुणीय, सिर्फ एन होता है। युग्मक होता है मतलब जायोड होता है द्विगुणीय टू एन होता है। अब इसमें हम लोग देख लेते हैं आगे, शुक्राणु तथा अंडाणु, शुक्राणु तथा अंडाणु के मिलने से बनी द्विगुणीय संरचना टू एन कहते हैं। जो शुक्राणु होता है अंडाणु एक दूसरे से मिल जाता है तो इधर का एन और इधर के एन दोनों का एन मिला के हो जाता है टू एन। यहीं पे इस चीज को दर्शाया गया है। आई बीस की ग्यारह नंबर भी आप लोगों को बस ये या, समझ में आ गया होगा। आगे देखते हैं बारह नंबर क्वेश्चन। तो बारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है बाह्य निषेचन के व्याख्या कीजिए। बाह्य निषेचन को व्याख्या करना, बाह्य निषेचन क्या होता है? मतलब बाहर में फर्टिलाइजेशन करता है, किसी शरीर के अंदर नहीं। ये शरीर के बाहर फर्टिलाइजेशन को कहते हैं हम बाह्य निषेचन। इसकी नुकसान भी बताना है। इसमें डबल क्वेश्चन, बाह्य निषेचन की वो व्याख्या करना है और इससे जो नुकसान होता है नुकसान को भी बताना है। तो बाह्य निषेचन को हम लोग यहाँ पे देखते हैं उत्तर। बाह्य निषेचन की निषेचन को जीव शरीर से बाहर जलीय माध्यम में होने वाला निषेचन बाह्य निषेचन कहलाता है। जल बहुत बाह्य निषेचन अधिकतर जलीय जीव में बहुत ज़्यादा होता है, जो कि शरीर से अंदर करते हैं, जैसे केचुआ हो गया और केचुआ हो गया, टेडपोल हो गया या फिर घोंघा हो गया, स्नेल्स हो गया। ये क्या करते हैं, अपना निषेचन बाहर करते हैं और वहीं पे अपना प्रजनन की क्रियाएं करते रहते हैं। अधिकांश ये जो होता है, अधिकांश शैवालों, मछलियों और उभयचर प्रणालियों में शुक्राणु नर युग्मक तथा अंडाणु मादा युग्मक का संलयन शरीर से बाहर जल में होता है। शरीर के बाहर फर्टिलाइजेशन किया जाता है, उसी को बाह्य निषेचन कहते हैं। इसे बाह्य निषेचन कहते हैं। आंतरिक निषेचन क्या होता है? अब यहाँ पे बाह्य निषेचन देख रहे हैं तो आंतरिक निषेचन भी देखना पड़ेगा। तो आंतरिक निषेचन होता है अधिकांश प्रणाली में और पादपों में युग्मक संलयन एवं निषेचन पादप जीवों शरीर के अंदर समाप्त होता है, शरीर के अंदर संपन्न होता है। संतति पक्षी सरीसृप तथा पुष्पीय पौधों आदि होते हैं। यहाँ पे हम लोगों का बताया गया था, इसमें बाह्य निषेचन का नुकसान भी बताया गया था। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं बाह्य निषेचन का हानियाँ। बाह्य निषेचन का क्या हानियाँ है? जीवधारियों में अवलीय संख्या से युग्मकों का निर्माण करता होता है, करना होता है, जिसमें निश्चित व अवस्था बढ़ जाए, अर्थात इनमें युग्मक संलयन के अवयव कम होता है। ऊर्जा व सं, सं, साचरों का अपयन होता है। बाह्य निषेचन में बहुत सारे नुकसान होते हैं। अगर बाहर में कोई निषेचन करके उसे प्रजनन की क्रियाएं किया जाता है तो हो सकता है पानी में होता है तो इधर से उधर पानी में चल जाए, उसका नुकसान हो जाता है और उसमें अधिक ऊर्जा नहीं मिल पाती है और संलयन अच्छे से नहीं होता है। ये सारी नुकसान होते हैं बाह्य निषेचन का। और बाह्य निषेचन मैंने बता दिया था, इसमें इसका नुकसान भी बता दिया। अब यहाँ पे हम थर्टीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। थर्टीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है जुस्पोर, जुस, जुस्पोर मतलब लैंगिक चल, चल बीजाणु, इसको कहते हैं लैंगिक चल बीजाणु तथा युग्मक के बीच विभेद कीजिए। दोनों के बीच विभेद करना है, मतलब यहाँ पे डिफरेंट बताना है। चल बीजाणु, चल बीजाणु के और युग्मनज क्या डिफरेंट बताना है। तो इसका डिफरेंट फर्स्ट हम देखते हैं। इसका निर्माण अलैंगिक जनन के अंतर्गत होता है। इसका जो निर्माण होता है अलैंगिक जनन के अंतर्गत होता है। इसमें एक जनक को ही लक्षण होता है, इसमें एक जनन का लक्षण किया जाता है जिसे हम अलैंगिक जनन कहा जाता है होता है। और इसमें युग्मनज में देखते हैं इसका निर्माण लैंगिक जनन के अंतर्गत होता है। ये क्या, इसका निर्माण क्या होता है, लैंगिक जनन के अंतर्गत होता है। इसमें दो जनकों के लक्षण पाए जाते हैं, जैसे मेल और फीमेल दोनों के लक्षण पाए जाते हैं, जिसमें युग्मनज कहा जाता है। और इसका सेकंड एग्जाम्पल हम लोग देख लेते हैं। चल बीजाणु सामान्यताएं शैवालों में बनता है। चल बीजाणु कहाँ बनता है, ये अधिकतर शैवालों में बनता है, शैवाल जमकुली में बनता है। इसका निर्माण जनक कोशिका में सूत्री विभाजन द्वारा होता है। जनक कोशिका में सूत्री विभाजन द्वारा होता है। और इधर देते हैं युग्मनज। युग्मनज का निर्माण सभी जीवों में अलैंगिक जनन के समाप्त नर तथा मादा युग्मक के संलयन के फलस्वरूप होता है। युग्मक जनन में जो भी ये युग्मक बनते हैं, नर और मादा दोनों एक दूसरे से मिलने के बाद जो बनते हैं उसे को युग्मनज कहा जाता है। ये दोनों का डिफरेंट हम लोग देख लिए। अब इसका थर्ड नंबर देखते हैं। सीलिया या फलेजिया के कारण चल बीजाणु चल जाता है। सीलिया और फलेजिया के कारण चल बीजाणु चल जाता है और इसमें युग्मनज अचल होता है। इसमें चल होता है, इसमें अचल होता है, दोनों का ये डिफरेंट हुआ। चार नंबर देखते हैं। चल बीजाणु प्रायः अगुणीय होता है। चल बीजाणु क्या होता है, अगुणीय होता है, लेकिन युग्मनज हमेशा द्विगुणीय होता है, इसमें एक गुण से ये अपना प्रजनन की क्रियाएं कर लेता है, इसमें इसमें द्विगुणीय होता है, दो गुण होते हैं इसमें अलैंगिक के अंदर, लैंगिक के अंदर। इसका फिगर भी यहाँ पे दिखा दिया गया, ये फिगर भी बना लीजिए। इसके बाद फोर्टीन नंबर हम लोग क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है युग्मनज एवं भ्रूणोद्भव के बीच अंतर स्पष्ट कर दीजिए। युग्मनज और भ्रूणोद्भव, भ्रूणोद्भव के बीच अंतर स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पे हम फर्स्ट देखते हैं अंतर, नर तथा मादा जनकों में अगुणीय और युग्मकों को बनने की प्रक्रिया को युग्मनज कहा जाता है। नर और मादा के बीच जो बनता है जैसे जायोड, उसी को हम कहते हैं युग्मनज कहा जाता है। लेकिन भ्रूणोद्भव में अब ये युग्मनज से भ्रूण के विकासीय होता है, क्रिया में भ्रूणोद्भव कहते हैं। ये क्या होता है युग्मनज में, ये भ्रूणोद्भव में ये क्या करता है, विकास करने का काम करता है, उसमें वृद्धि करने का काम करता है, उसी को कहते हैं भ्रूणोद्भव। इसका नेक्स्ट एग्जाम्पल है युग्मनज हमेशा अगुणीय होता है। युग्मनज क्या होता है, हमेशा अगुणीय होता है। अतः द्विगुणीय जीवों में युग्मनज अर्धसूत्री विभाजन द्वारा होता है। द्विगुणीय में क्या होता है, ये युग्मनज अर्धसूत्री विभाजन द्वारा होता है। लेकिन इसमें भ्रूणोद्भव हमेशा द्विगुणीय होता है। इसमें ये क्या होता है, अगुणीय होता है, लेकिन इसमें भ्रूणोद्भव में हमेशा ये द्विगुणीय होता है। इसकी वृद्धि सूत्री विभाजन द्वारा होता है। इसका क्या होता है, वृद्धि सूत्री विभाजन द्वारा होता है। लेकिन इसमें ये दोनों का डिफरेंट हो गया। अगला इसका डिफरेंट हम लोग देख लेते हैं। युग्मनज एक कोशिकीय होता है। युग्मनज क्या होता है, एक कोशिकीय होता है, लेकिन इसमें भ्रूण बहुकोशिकीय होता है। भ्रूण क्या होता है, बहुत कोशिकीय होता है। अब चार नंबर होता है युग्मनज दो प्रकार का होता है, शुक्राणु और अंडाणु, दोनों मिलकर युग्मनज बना देता है। और इसमें इसके कोशिकीय विभाजन और विभेद शामिल होता है। इसमें क्या होता है, कोशिकीय विभाजन और विभेदोद्भव शामिल होता है। ये दोनों हम लोग इसका डिफरेंट देख लिए। क्या युग्मनज जनन क्या होता है, भ्रूणोद्भव क्या होता है, दोनों को देख लिए। इसके बाद हम लोग फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद ज़्यादा और चार क्वेश्चन बचा हुआ है तो इसको जल्दी जल्दी कंप्लीट कर लेते हैं। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, एक पुष्प में निषेचन पश्चात परिवर्तन व्याख्या कीजिए। एक पुष्प में निषेचन और पश्च परिवर्तन व्याख्या कीजिए। तो उत्तर है, पुष्प में निषेचन पश्च परिवर्तन निषेचन के फलस्वरूप बीजाणु के बीज तथा अंडाणु में फलावरण के निर्माण होता है। बाह्य दलतत दलपत तथा पुंकेसर सूख कर गिर जाते हैं। इसमें क्या होता है, पुंकेसर क्या होता है, जो फूल होता है, फूल के ऊपर पुंकेसर ये क्या होता है, सूख कर वो गिर जाते हैं। उसके बाद युग्मनज विभाजन व विभेदभाव द्वारा भ्रूण में बदल जाता है। वो क्या करता है, जब फूल बन बन के जो फूल सूख के गिर जाता है तो उसके बाद जो बचता है वो भ्रूण का निर्माण कर लेता है। उसी भ्रूण के अंदर अपने अंडा का विकास कर लेता है। उसके बाद वो वो खुद सूख के गिर जाता है, जिसको फल भित्ति कहा जाता है। उसके अंदर फल होने लगता है, इसी को हम फल भित्ति कहते हैं। आई होप कि ये एक पुष्प में निषेचन पश्चात परिवर्तन व्याख्या समझ में आ गया होगा। एक फल होता है, फूल होता है, फूल बड़ा हो जाता है, बड़ा होकर सूखने लगता है, सूख के फूल गिर जाता है। उसके बाद उसमें जो कोहनी बचता है वो धीरे धीरे बढ़ने लगता है, वो भ्रूण का निर्माण करता है। उसी भ्रूण के अंदर एक फल हो जाता है, फल का निर्माण होने लगता है, उसी को हम बोलते हैं फलभित्ति या फिर निषेचन परिवर्तन व्याख्या, पुष्प में परिवर्तन व्याख्या कर सकते हैं। अब यहाँ पे सिक्सटी नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। एक द्विगुणीय पुष्प में क्या है? एक द्विगुणीय पुष्प में क्या है? अपने आसपास में पांच द्विगुणीय पुष्प को एकत्रित कीजिए और इसमें निश्चित की संख्या में अनेक समा, सामान्य स्थितियों में विज्ञापित नाम पता कीजिए। तो यहाँ पे हम लोग देख लिए, इसका नाम बताया द्विगुणीय पुष्प के बारे में और अगुणीय पुष्प के बारे में। यहाँ पे सिर्फ नाम व्याख्या करना है जो हमारे आसपास होते हैं। तो यहाँ देखते हैं द्विगुणीय पुष्प, जब पुष्प में नर जननांग पुंकेसर तथा मादा जननांग या दोनों उपस्थित होते हैं तो उसमें पुष्प द्विलिंगीय कहते हैं। जैसे सामान्यतः समित समीपवर्ती कहा हो जाता है। सामान्यतः ये क्या होता है, समीपवर्ती हो जाता है। उसके बाद सेवेंटीन नंबर हम लोग क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। तो किसी भी कुकुरबिट पादप के कुछ पुष्पों की जांच कीजिए जो पुंकेसरों व स्त्री केसरों पुष्प पुष्प को पहचानने की कोशिश कीजिए। क्या आप, आप अन्य एकलिंगीय पौधों में के नाम जानते हैं? एकलिंगीय पौधों का नाम जानते हैं और इसमें पुंकेसर में कुछ चीज़ का नाम बताना है, तो इस चीज़ को यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं। उत्तर में कुकरबिट्टों में पाए जाने वाले पादप लौकी, कद्दू, खीरा, करेला होता है। कुकरबिट्टों में पाए जाने वाले जो पादप होते हैं वो लौकी हो जाएगा, कद्दू हो जाएगा, खीरा हो जाएगा, करेला हो जाएगा, ककड़ी हो जाएगा आदि, ये सब हो जाते हैं। जो लत्तर में पाए जाते हैं उसी को कुकरबिट्टो कहते हैं, जो कि एकदम बड़ा बड़ा लच्छा बन जाता है, उसी में फल होने लगता है, उसी को हम कुकरबिट्टो कहते हैं। जैसे खीरा, ककड़ी, कद्दू, करेला, लौकी होते हैं इत्यादि, ये सब इसमें एग्जाम्पल आ जाते हैं।
और ये कुकरबिटो पुष्प एकलिंगीय होते हैं। कुकरबिटो क्या होता है? एकलिंगीय होता है। अकेले ये अपना प्रजनन की क्रियाएं कर लेते हैं। अब देखते हैं नर पुष्प में अंड अंडप अनुवांशिक होता है। नर जो पुष्प होता है उसमें अंडप अनुवांशिक होता है। पौधों प्राय उभयलिंगाश्रित होता है। पौधों क्या होता है? प्राय उभयलिंगाश्रित होता है। नर एवं मादा पुष्प एक ही पौधों पर पाया जाता है। पौधों में नर और मादा दोनों ही पाया जाता है। अन्य एकलिंगीय पुष्प वाले पौधे होते हैं और इसमें अन्य एकलिंगीय पुष्प वाले पौधे होते हैं। जो भी पौधे होते हैं वो एकलिंगीय पुष्प वाले पौधे होते हैं। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल एक दे दिया है मक्का। मक्का क्या है? मक्का एकलिंगीय जिसमें जिसे जिया मेक कहते हैं। ये मक्का जो हो गया इसे क्या कहते हैं? जिया मेक कहते हैं। ये क्या हो गया? एकलिंगीय किंतु अभय लिंगाश्रित कहते हैं। इसे क्या कहता है? अभय लिंगाश्रित कहते हैं, एकलिंगीय है। और ये जो दूसरा है पपीता, इसमें करिका पपाया यह एकलिंगाश्रित होता है। ये क्या होता है? ये एक एकलिंगाश्रित होता है। एबिस की ये कुकरबिट्टो समझ में आ गया होगा, इसमें एकलिंगाश्रित और लिंगाश्रित समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद लास्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं क्या कह रहा है। तो इसका लास्ट जो क्वेश्चन है एटीन नंबर, ये कह रहा है अंड प्रजनन प्राणियों के संतति का उत्तर दीजिए। अंड प्रजनन का जो प्राणी होता है उसके संतान का संतान का उत्तर जीवित सजीव प्रजनक प्रणालियों में अधिक जोखिम युग में है। ये क्या है? अधिक जोखिम युग में है। इसको व्याख्या कीजिए। अंड प्रजनन होता है, अंडा से जो प्रजनन होते हैं ये क्या बहुत ज़्यादा रिक्सी है। इसके बारे में इसको व्याख्या करना है। जैसे पेड़ पौधा पे जो अंडा चिड़िया दे देती है तो रिक्सी या आंधी अगर गिर गया, फूट गया तो ख़त्म हो जाता है, या फिर कोई नीचे सांप वगैरह अंडा दे देता है, उस पर कोई चढ़ जाता है, फोड़ देता है, या फिर कोई मार देता है, ये सब इसमें नुकसान हो जाता है। ये सब क्या है इसमें इसमें नुकसान होने लगता है अंडा से जो होने वाले जीव होते हैं। तो यहाँ पे उत्तर हम लोग देख लेते हैं। अंड प्रजनन प्रणाली में संतानों का उत्तर जीवित प्राणियों का जीव सजीव प्रजनन प्रणालियों अर्थात शिशु को जन्म देने वाले प्राणियों की तुलना में अधिक अधिक जोखिम पूर्ण होते हैं। जो शिशु पैदा डायरेक्ट कर लेते हैं, जैसे मनुष्य हो गया, गाय भैंस वगैरह हो गया, इसके तुलना में जो अंडा देता है इस और शिशु के तुलना में अंडा बहुत ज़्यादा रिक्सी होता है। यही सारे इसके रिक्सी ये सारे सब रिक्सी हो गए, क्योंकि मछली उभयचर प्रणाली अनुवांशिक अंडा देती है। मछली क्या करता है? अनुवांशिक अंडा देती है। उसके बाद युग्मक संलयन जल में होता है। इसका युग्मक क्या होता है? बाह्य निषेचन में होता है। कहाँ होता है? ये सब जल में होता है। युग्मक को ना सिर्फ परम शिक्षियों को शिकार होने का खतरा होता है, अपितु यह प्रतिकूल पर्यावरण परिस्थितियों जैसे ऊंच ताप, प्रतिकूल पीएच, दाब, रसायन आदि से भी प्रभावित होता है। जैसे ऊंचाई से भी प्रभावित हो जाता है, ज़्यादा टेम्परेचर हो जाए उससे भी अंडा खराब होने का चांस रहता है, प्रतिकूलता से भी, पीएच मान से भी, दाब बहुत ज़्यादा हो जाता है उसके कारण भी, रसायन के कारण भी ये सारे नुकसान अंडा में हो जाते हैं। अनेक युग्मक अनेक युग्मक तीव्र जलधारा में बह जाते हैं। जैसे मैं बताया बहुत सारे युग्मक होते हैं जो बाह्य निषेचन में होता है, तो जल में वो सारे बहुत सारे बह जाते हैं, एक जगह से दूसरे जगह चल जाते हैं, बिछड़ जाते हैं। ये सब सारे नुकसान हो गए। अब और सारा नुकसान इसमें हम बताते हैं। सरीसृप और पक्षी वर्ग में जंतु निषेचन अंडा देती है। सरीसृप में पक्षी क्या करती है? निषेचन में अंडा देती है, जो कि कैल्शियम कार्बोहाइड्रेट के खोल में ढके रहते हैं। जो कि अंडा जो होता है वो कैल्शियम और कार्बोहाइड्रेट के खोल होता है। किसका रहता है अंडा? किसका खोल रहता है? कैल्शियम और कार्बोहाइड्रेट का खोल रहता है, उसी के अंदर वो ढका रहता है, जिसे हम उसे भ्रूण भी कह सकते हैं। लेकिन इन अंडों में भी विकसित हो रहा है। इस अंडे के बीच में ये क्या होता है? विकसित होता है एवं भ्रूण विपरीत पर्यावरण परिस्थितियों में पक्षियों का आसानी से शिकार हो जाते हैं। ये बहुत सारे अंडा होते हैं, बहुत सारे पक्षी वगैरह से ये क्या होता है, आसानी से शिकार कर लेते हैं, उनको मार देते हैं, ख़त्म कर देते हैं। जीव प्रजनन प्राणियों में निषेचन और भ्रूण का विकास मादा जनक के शरीर में के अंदर करता है। भ्रूण का विकास का कहाँ करता है? मादा जनक के शरीर के अंदर करता है। अतः भ्रूण को सुरक्षा परिस्थितित करता है। वो क्या करता है? भ्रूण को सुरक्षा प्रस्थित करता है जो अंडा के ऊपर रहता है। साथ ही भ्रूण को मादा से प्राप्त पोषण भी मिलता रहता है। भ्रूण को क्या होता है? नर्स नहीं, मादा से पोषण भी मिलते रहता है। अब यहाँ पे आगे देख लेते हैं। अंडे का सुरक्षा हर समय सुनिश्चित नहीं हो जा सकती, क्योंकि अंड प्रजनन प्रणालियों में भोजन की तुलना में अंडों से काफ़ी दूर जाना पड़ सकता है, जो कि इसके जन्म देती है। वो अंडा छोड़ के अपना भोजन तलाश करने के लिए बहुत दूर दूर तक उड़ते या फिर घूमते चली जाती है। इस अवस्था में उस अंडे को खतरा भी हो सकता है। ये सारे इसके नुकसान हो गए।
इसके विपरीत जीव प्रजनन प्राणियों को भ्रूण मादा के गर्भ में पलने का कार्य हर समय सुरक्षित नहीं रह सकता है। ये समय हर समय सुरक्षित नहीं रह सकता है। इसके अंदर आईबीस की ये अंड प्रजनन आपको समझ में आ गया हो गया। अंडा कैसे होता है, शिशु और अंडा से खतरा सबसे ज़्यादा अंडा का होता है, जो कि अंडा डायरेक्ट देती है और इससे मछलियाँ और जल में रहने वाला जीव सबसे ज़्यादा होती है जो कि अंडा देती है, या फिर सरीसृप जो होते हैं रेंगने वाले, वो सब अधिकतर अंडा देते हैं। ये सब हो गए, इसमें बहुत सारे ये सब अपना सुरक्षा करते हैं, बहुत सारे हैं। इसके अंडा होता है, अंडा का जो कवच होता है जो कि कैल्शियम और कार्बोहाइड्रेट से बना होता है, ये कैल्शियम और कार्बोहाइड्रेट से अंडा बना होता है। इसे ये सुरक्षा करता है, अंदर में जो भ्रूण और बच्चे रहते हैं उसका ये सुरक्षा प्रदान करता है। और इससे बहुत सारा नुकसान हो गया। अब कहीं पानी में अंडा दह जाता है, कोई पेड़ से गिर के टूट जाता है या फिर कोई गिरा देता है, ये सब बहुत सारा शिकार उस अंडे का कर देते हैं बहुत सारे शिकारी। ये सब इसके नुकसान हो गए और ये सब अंडा परिणाम के बारे में मैंने बता दिया। आई आई होप कि आपको ये सब समझ में आया हो गया। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।